Market में अपन जो इंडिकेटर देखेंगे, लाइव Market चल रही है और बहुत बेहतरीन इंडिकेटर है। देखो ये इंडिकेटर हर Market में काम करेगा, बीटीसी में, ठीक है, अगर आप क्रिप्टो में करना चाहते हैं, बिटकॉइन में करना चाहते हैं या nifty में करना चाहते हैं, स्टॉक में करना चाहते हैं, bank nifty करना चाहते हैं, तो ये इंडिकेटर काम आएगा। अभी बैंक ये सॉरी बिटकॉइन की Market लाइव चल रही है, यहाँ पर अभी देख लेते हैं, ठीक है, सिंपल समझ लो। और bank nifty पर कैसे यूज़ करना है वो भी देख लेते हैं। यहाँ पर सेटअप एक्टिवेट हुआ है, ठीक है, यहाँ पर सेटअप एक्टिवेट हुआ है और यहाँ अपन पुट साइड का एक ट्रेड जो है डाउन साइड का शॉर्ट साइड की एंट्री एक अपन प्लान करेंगे, ठीक है। उसके बाद समझते चलेंगे और यहाँ पर और यहाँ पर रिजल्ट भी अपन साथ में देख लेंगे, ठीक है, रिजल्ट भी अपन साथ में देख लेंगे कि यहाँ पर प्रॉफिट होता है या नहीं, ठीक है। यहाँ पर देखते चलेंगे अपन लाइव, ठीक है, आपके सामने यहाँ पर लाइव चलता रहेगा। तो देखो यहाँ पर ट्रेड एक्टिवेट हुआ है डाउन साइड का, ये आपके सामने देखो लाइव Market चल रही है, ठीक है, ये, ठीक है। अब ये चल चलने दीजिए इसको, पहले समझते हैं अपन कि अपन को कॉल साइड कब एंट्री लेनी है, अपन को पुट साइड कब एंट्री लेनी है, ये सब कुछ अपन देखेंगे। लेकिन सिंपल सी बात ये समझिए, कॉल और पुट तो अपन bank nifty वगैरह में देखेंगे, फिलहाल इस सेटअप को समझिए, ठीक है। यहाँ पर एक डाउन साइड का ट्रेड अपन ने समझ लीजिए, यहाँ पर इसको लगा देते हैं ताकि ध्यान रहे, एग्जीक्यूट किया है, ठीक है, डाउन साइड का ट्रेड। उसके बाद देखते हैं इसमें यहाँ पर क्या बनता क्या है, ठीक है। देखो कॉल साइड कब एंट्री लेनी है, पुट साइड कब एंट्री लेनी है, बिल्कुल सिंपल है। bank nifty के चार्ट पर भी अपन समझेंगे और यहाँ भी देखेंगे। यहाँ अगर देखो सिंपल है, चलिए bank nifty पर समझते हैं, उसके बाद यहाँ पर रिजल्ट देख लेंगे, ठीक है। bank nifty, nifty बैंक ये आ गया, ठीक है। चलिए ये nifty बैंक का चार्ट है। यहाँ पर देखो आपके सामने यहाँ पर एक लाइन दिख रही है, तो इसमें कुछ नहीं है आपके सामने, यहाँ पर बिल्कुल सिंपल देखिए, यहाँ पर कुछ लाइंस दिख रही है, ठीक है। एक तो ये वाली लाइन दिख रही है ग्रीन कलर में, ठीक है, ये आपको समझ में आ रहा होगा। एक रेड कलर में यहाँ पर दिख रही है, ठीक है, और कुछ ये वाले एरिया आपको दिख रहे हैं, ये एरिया, ठीक है, इस तरह से बना हुआ दिख रहा है। तो इसको समझिए, Market में ऑप्शन बायर का पैसा तब बनता है जब Market में मोमेंटम हो, यानी आपने एंट्री बनाई और आपके फेवर में Market तेजी से मूव करे, तभी आप पैसा बना सकते हो। तो यहाँ पर, यहाँ Market क्लोज हुई है, अगले दिन यहाँ ओपन हुई है। अब यहाँ ओपन हुई, ठीक, और यहाँ से अपसाइड भागा बाजार, ठीक, यहाँ से अपसाइड कब गई है, यहाँ पर आप देख रहे हो गैप अप ओपनिंग हुई है, ठीक है। तो ये जो गैप अप ओपनिंग है, तो ऐसा नहीं है हर गैप अप ओपनिंग आपके काम आएगी, ठीक है, लेकिन जब गैप अप हो रहा हो और उसके पीछे Market में जो बड़ा पैसा है वो इन्वेस्ट हो रहा हो, तभी Market मूव करती है, ठीक है। तो ये अपन को कैसे पता लगेगा कि यहाँ पर बड़ा पैसा आया है या नहीं, ठीक है। तो उसके लिए अपन इस इंडिकेटर की हेल्प लेंगे, बिल्कुल सिंपल समझिए, ठीक है। इंडिकेटर की हेल्प से अपन आइडेंटिफाई करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखो ये हो गया इस तरीके से, इसको कर दिया रिफ्रेश। अब यहाँ पर बाजार ओपन हुआ, देखो अब सिंपल समझो, कॉल साइड एंट्री कब लेनी है, पुट साइड कब लेनी है, टारगेट स्टॉप लॉस कहाँ रखना है, वो सब कुछ समझ लेते हैं। साथ में कुछ रूल्स समझेंगे, ठीक है, तो रूल्स नोट करते रहना। अब पहला रूल समझिए एंट्री के लिए, ठीक है, उसके बाद इस सेटअप का यूज़ कैसे करना है वो भी रूल्स बताएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर पहला रूल एंट्री का समझिए, जब एंट्री कॉल साइड की लेनी है तो ये जो इस तरीके से आप बना हुआ देख रहे हो, ठीक है, ये ये होना चाहिए तभी एंट्री लेनी है, ठीक है। जैसे यहाँ पर नहीं है तो यहाँ एंट्री नहीं लेंगे, ठीक है। यहाँ पर देखो ये रेड कलर में आया है तो यहाँ पर एंट्री लेते हैं। कैसे, अब समझो, बिल्कुल सिंपल। यहाँ पर देखो ये तीन दस की कैंडल है और ये है गाइस तीन पच्चीस, ये कैंडल है, ये कैंडल बन गई। पहली कैंडल पर तो एंट्री लेनी नहीं है। टाइम फ्रेम पाँच मिनट का यूज़ किया हुआ है फिलहाल, ठीक है। आप प्रैक्टिस के साथ देखेंगे तो आप पंद्रह मिनट भी यूज़ कर सकते हैं। फिलहाल समझो पाँच मिनट पर ये कैंडल Market ओपन होगी, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद जब ये बन जाएगा, ये वाला जोन तैयार हो जाएगा, जब ये बन जाएगा, उससे पहले नहीं एंट्री लेनी जब तक ये बनता नहीं है, ठीक है। जब ये बन जाएगा, ये, ये इस तरीके से बन जाएगा, तब यहाँ पर अपन सपोर्ट देखेंगे, मतलब ये एरिया आपका सपोर्ट का हो गया, ठीक। उसके बाद यहाँ पर जब ये तैयार हो गया तो इस कैंडल पर यहाँ से अपन एंट्री प्लान करेंगे, ठीक है। जब ये, ये बन गया, ये बन गया, ये बन गया, तो यहाँ से अपन ने एंट्री प्लान की कॉल साइड की, ठीक है, कॉल साइड की एंट्री के लिए। और दूसरी कंडीशन कॉल साइड के लिए क्या है, ये लाइन जो है ग्रीन रहनी चाहिए। इस ग्रीन लाइन के अप साइड जब बाजार रहेगा तभी अपन कॉल में एंट्री लेंगे, नहीं तो नहीं लेंगे। और पुट में एंट्री कब लेनी है, इसकी लाइन के नीचे, ये जो लाइन है इस लाइन के नीचे बाजार रहना चाहिए, जैसे यहाँ पे है, लेकिन यहाँ एंट्री अभी नहीं लेंगे, पुट की एंट्री अभी समझते हैं अपन, ठीक है। चलिए, तो कॉल साइड की एंट्री समझ में आ गई और कब तक बने रहना है Market में उसको भी समझते हैं। तो यहाँ पर बिल्कुल सिंपल समझो, पुट साइड की एंट्री के लिए देख लो, ये रहा, ये देखिए ये लाइन रेड कलर में हो गई और इस तरीके से एक जोन आपको दिखेगा। ये जोन जो रहेगा अपना क्या रहेगा, ये रजिस्टेंस का जोन रहेगा। यहाँ पर अपन एंट्री प्लान करेंगे और यहाँ से आप देख रहे हो ये प्रॉफिट अपन यहाँ पर एग्जिट करेंगे, ये जनरेट हो जाएगा। सिंपल समझिए, सिंपल समझिए, पुट साइड की एंट्री समझ में आ गई, कॉल साइड की एंट्री समझ ली अपन ने। अब यहाँ पर जो ज़रूरी चीज़ है उसको समझो। देखो वीडियो को कंप्लीट देखना, बार बार कह रहे, ठीक है, ध्यान से समझना। हर जगह एंट्री नहीं लेनी है। अगर कॉल साइड की एंट्री लेनी है तो ये वाला एरिया आपको इस तरीके से दिखना चाहिए, ठीक है। चलिए यहाँ पर देखिए, जैसे यहाँ पर देखो, जब ये बन गया, ये कैंडल बनेगी, ये आपको दिख जाएगा। उसके बाद जब यहाँ पर कोई बुलिश कैंडल मिली, ठीक है, बुलिश सिग्नल मिला, तब अपन यहाँ से एंट्री प्लान करेंगे और ये प्रॉफिट अपन जनरेट करेंगे। कब तक रुके रहना है, ठीक है, या तो one is to two, one is to three लेकर ट्रेल कर सकते हैं, या फिर जब तक इस लाइन के नीचे कैंडल नहीं क्लोज करती, जैसे यहाँ क्लोजिंग मिली है तो यहाँ एग्जिट हो सकते हैं, ठीक है। यहाँ से अपन यहाँ एंट्री लेके अपन ये वाला प्रॉफिट, ये इतना जो है अपन कैप्चर करेंगे इसमें। बिल्कुल ध्यान से समझते चलिए। यहाँ पर देखें कितने पॉइंट कैप्चर हुआ है, फिर आपको चीज़ें और समझ में आएंगी। यहाँ से अगर देखेंगे और यहाँ एग्जिट हुए अपन तो लगभग 120 पॉइंट, ठीक है। अगर अपन यहाँ पर एग्जिट होते तो लगभग 200 पॉइंट है, लेकिन अब यहाँ पर एग्जिट कैसे रहोगे, हो नहीं पाओगे ना।
ठीक है। तो या तो ट्रेलिंग का यूज़ करोगे तो यहाँ एस एल हिट होगा, मतलब लगभग डेढ़ सौ पॉइंट, और अगर रूल के हिसाब से चलेंगे तो यहाँ एक सौ बीस पॉइंट पे एग्जिट होंगे अपन, ठीक है। तो कॉल साइड की एंट्री समझ ली। कॉल साइड में एंट्री लेने के लिए यहाँ पर देखो इस तरीके से बनना चाहिए, और पुट साइड की एंट्री के लिए ठीक इसके अपोजिट है, लाइन जो है इसके नीचे आए, जैसे यहाँ पर है, यहाँ कोई ट्रेड नहीं लेना, ठीक है, यहाँ पर कोई ट्रेड नहीं लेना। अपन को पुट साइड की एंट्री के लिए इस तरीके से दिखेगा, साइड की एंट्री के लिए इस तरीके से ये रेड कलर में जोन होना चाहिए, ठीक है। चलिए ये समझ गए। और बैक टेस्ट करना है तो बैक टेस्ट कर लो, नहीं तो रूल फॉलो करते हैं। अब सिंपल पहले इंडिकेटर यूज़ करते हैं, उसके बाद ट्राई करेंगे इसको। देखो इंडिकेटर यहाँ से हटाते हैं, ये हटा दिया। हटाने के बाद देखो इंडिकेटर यहाँ पर अब लगाएंगे, इंडिकेटर के सेक्शन पर अपन टच करेंगे। टच करने के बाद में यहाँ पर लिखेंगे F A I R fair, ठीक है। उस जैसे ही अपन फेयर लिखेंगे तो अपने सामने यहाँ इंडिकेटर आता है fair value gap lex algo, ये वाला इंडिकेटर अपन यूज़ करेंगे, ठीक है। इस पर क्लिक करना है। अब ध्यान से देखते चलना, इस पर क्लिक किया, ये लग गया। उसके बाद दूसरा इंडिकेटर एक और यूज़ होगा। अब ये देखो फेयर वैल्यू गैप, ठीक है, फेयर वैल्यू गैप लग गया। तो ये जो है जब ये बनेगा, ये फेयर वैल्यू गैप है, ये कंप्लीट कैंडल बनती है, ठीक है, और जब मोमेंटम रहेगा तब पॉसिबिलिटी रहती है कि ये फेयर वैल्यू गैप बनेगा। हर जगह ये फेयर वैल्यू गैप नहीं बनता, तो जब ये नहीं बनेगा तो अपन को ट्रेड नहीं करना। जैसे यहाँ नहीं बना है तो यहाँ नहीं करना, यहाँ नहीं बना तो नहीं करना, यहाँ बना है तो यहाँ अप साइड की एंट्री लेनी है, ठीक है, यहाँ बना है तो यहाँ डाउन साइड की एंट्री लेनी है, ठीक। फेयर वैल्यू गैप ये समझ में आ गया। चलिए दूसरा इंडिकेटर यूज़ करेंगे, यहाँ पर लिखेंगे फिर से F A I R fair, ठीक है। तो यहाँ पर बहुत सारे इंडिकेटर आते हैं, लेकिन अपन को ये यूज़ करना है फेयर वैल्यू बैंड, ठीक है, ये वाला ध्यान से देख लीजिए, ठीक है। चलिए तो इस पर क्लिक करेंगे, ये लग जाएगा। अब इसको क्लिक करते हैं और लगा लेते हैं। चलिए ये वाला हो गया। अब इस पर क्लिक करेंगे, ये लग जाएगा। क्लिक कर दिया, लग गया। गाइज ये लग तो गया है, लेकिन ये बहुत पजल कर रहा है ना, तो अब इसको अपन जो है इजी करेंगे। इजी करने के लिए यहाँ पर क्या करेंगे, इसकी सेटिंग पर टच करेंगे, ये फेयर वैल्यू बैंड पर, ठीक, इसकी सेटिंग पर टच करेंगे। सेटिंग पर टच करने के बाद यहाँ इसको अनचेक कर देंगे, इसको अनचेक कर देंगे, इसमें सारी चीज़ें हटा देंगे, सिर्फ एक चीज़ रखनी है वो अभी बताते हैं, ठीक है, अपन डिस्कस करेंगे। इसको हटा देंगे, इसको हटा देंगे, इसको रहने देंगे, ठीक है, इसको रहने देंगे। और यहाँ पर ये जो कलर है ये ग्रीन कर सकते हैं, आप चाहो तो सिंगल कलर भी रख सकते हो, ठीक है। और यहाँ थिकनेस इसकी थोड़ी सी बढ़ा देते हैं, और यहाँ से इसका कलर जो है रेड कर देंगे, ठीक है, और थिकनेस बढ़ा देंगे, लीजिए, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर नीचे आएंगे थोड़ा सा, अब यहाँ पर बाकी सारी चीज़ें यहाँ पर अनचेक कर देंगे, इसको अनचेक कर देते हैं, सब कुछ हटा देना है यहाँ से, ठीक।
इसको भी इसको भी देखो, और इसके साथ में एक रूल नोट कर लेना, चीज़ें आपने लगभग समझ ली है। इससे पहले एक वीडियो अपन ने डिस्कस की थी, इससे पहले अपन ने एक इंडिकेटर देखा, वो गाइज लाइव Market में उतना काम नहीं कर रहा है। गाइज सिंपल है, कोई भी इंडिकेटर यूज़ करोगे हर इंडिकेटर लैगिंग होता है, ठीक है, लेकिन उसके बिहेवियर को समझने के लिए कि इंडिकेटर कब फेक सिग्नल देता है, कब सही सिग्नल देता है, उसको समझने के लिए अपन को प्रैक्टिस करनी होती है, पेपर ट्रेड करना चाहिए पहले, ठीक है, तभी अपन को कोई भी इंडिकेटर यूज़ करना चाहिए। इस चीज़ को भी समझा करो साथ में। तो यहाँ से इसको हटा देते हैं, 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 ठीक है, इसको हटा देंगे, इसको हटा देंगे, इसको हटा देंगे। उसके बाद यहाँ से देखिए इसको हटा देंगे, इसको हटा देंगे, इसको हटा देंगे, सब कुछ यहाँ से अनचेक कर देना है और इसको भी अनचेक कर देना है। उसके बाद यहाँ से कर देते हैं इसको ओके, ठीक है, यहाँ से इसको भी अनचेक कर देंगे, इसको भी अनचेक कर देंगे। अब देखो सारी चीज़ें अपन ने यहाँ से हटा दी है, चेक कर लेना ध्यान से, ठीक है। और यहाँ से इसकी थिकनेस थोड़ी सी बढ़ा लेते हैं, चलिए बस अब इसको ओके कर देंगे। लीजिए ये कर दिया अपन ने ओके, ये सिंपल अपना सेटअप तैयार हो चुका है, ठीक है। अब इसके रूल्स आपने समझ लिए, कॉल साइड की एंट्री समझ ली अपन ने, पुट साइड की एंट्री समझ ली, ठीक है। और रूल्स आपको इसका सिंपल समझ लीजिए, तीस ट्रेड पेपर ट्रेड करना है वन लॉट से, तीस ट्रेड पेपर ट्रेड करना है वन लॉट से, ध्यान से समझ लीजिए, पेपर ट्रेड वन लॉट से, ये रूल है। इस रूल को यूज़ किए बिना इस सेटअप का यूज़ मत करना, ठीक है। चलो अब यहाँ पर एक वीडियो अपन देखते हैं पहले, उसके बाद अपन बिटकॉइन का ट्रेड देखते हैं क्या हुआ उसमें, एसएल हुआ या टारगेट, ठीक है। यूट्यूब तो एक वीडियो आपको बताते हैं, उसको ज़रूर देखना यूट्यूब पर सर्च करके, ताकि आप Market में अच्छे से सीख पाओ, ठीक है। तो यहाँ पर देखो इस तरीके से आपको लिखना है और यहाँ लिखना है अर्निंग, ठीक है, ब्रांच। Earning Branch लिखकर जब सर्च करोगे तो बहुत सारी वीडियोस मिल सकती हैं आपको, लेकिन यहाँ चैनल पर आ जाना है। आने के बाद देखो यहाँ कौन सी वीडियो देखनी है वो देखो ध्यान से, ठीक है। दो वीडियो आपको यहाँ पर देखनी है, एक तो ये वाली वीडियो देखनी है, ये वाली तीन तीस वाली, ठीक है, ये बहुत अच्छी वीडियो है। और जो अपन ने इंडिकेटर डिस्कस किया जो लैगिंग है, ठीक है, जो वर्क नहीं कर रहा वो ये वाला है, तो इसको आपको इग्नोर करना है, ठीक है, इसको इग्नोर करना है। पेपर ट्रेड करके अगर आप समझ पाओ तो आप इसको यूज़ करना, नहीं तो फिर इसको इग्नोर कर देना है, ठीक है। ये तीन तीस वाली वीडियो एक देखनी है और इसी में आप यहाँ पर देखोगे तो एक वीडियो आपको दिखेगी, सिंपल आप देखिए ये वाली वीडियो, कौन सी, ये वाली वीडियो अगर आप देख लेते हैं, तीन तीस वाली हो गई। और एक वीडियो आपको इसमें देखनी है गाइज, वो कौन सी है जो सबसे अच्छी वीडियो है और सबसे ज़रूरी है, तीन तीस वाली आपने देख ली और तीन तीस की आपने देखनी है वीडियो, और एक ये प्राइस एक्शन वाली वीडियो, ये वीडियो आपने देख लेनी है, ठीक है, ताकि आप चीज़ों को समझ पाएँ अच्छे से, ठीक है। और एक ये वीडियो भी ठीक है, ये ये वाली वीडियो अगर आप देखते हो, ये वाली, ठीक है, 20 मिनट की है, ये भी बहुत अच्छी वीडियो है। ये तीन वीडियो अगर आप देखोगे तो आप काफ़ी कुछ आपको सीखने को मिलेगा। तो गाइज़ अगर इसको यूज़ करना है तो पहले लाइव Market में इसको पेपर ट्रेड कीजिए, ठीक है, उसके बाद आप इससे सीखिए, इसकी हेल्प से आप अपनी trading जर्नी को सुधार सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कोई सवाल है, कोई सुझाव है तो वीडियो के नीचे कमेंट कीजिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।